महेश भट निर्देशित फिल्म सरक्टू का जम का विरोध किया गया जहां आलिया भट और नेपोटिजम के कारण फिल्म के ट्रेलर को पहले ही लाखो डिसलाइक्स मिल चुके हैं वही डिजिटली रिलीज फिल्म सरक्टू फिल्म समिक्छिको और दर्शिको की उमीद पर भी खरी नहीं उतर पाई और फिल्म जानकारों ने इसे सिर्फ एक स्टार की रेटिंग दी है और अब इस फिल्म के कारण टीवी आक्ट्रस रश्मिदेशाई भी ट्रोलर के निशान वो टीवी के सामने बैठी है और इस फिल्म को देख रही है साथ ही फिल्म को लेकर अपने एकसाइटमेंट के बारे में भी रश्मी ने सोशल मीडिया पर बताया है और अब यूजर्स ने रश्मी देशाई कि इस ट्विट के लिए अपनी प्रतिक्रियाएं देनी शुरू कर दी है और उनका कहना है कि वो सुशांत को जस्टिस दिलाने के मिशन को कमजोर कर रही है साथ ही कई यूजर्स ने तो उन्हें अनफॉलो करने की स्क्रीन शॉर्ट भी शेयर किये हैं साथ ही यूजर्स सरक्टू को देखने को गलत बता रहे हैं और रश्मी देशाई पर आरोप लगा रहे हैं कि वो सुशान सिंग राजपूत केस में चुप क्यूं है एक यूजर्स ने तो लिखा है कि जहां पूरी दुनिया सरक्टू का बहिश्कार कर रही है वही रश्मी देशाई ये फिरन देख रही है और अब उनके लिए रस्पेक्ट नहीं है साथ ही ल सोशल मीडिया पर नेपोटिजम को लेकर महेश भट और उनकी बेटी आलिया भट पर ट्रोलर्स का भडास कई दिनों से निकल रहा है और अब आलिया की रिलीज होने वाली फिल्म सरक्टू के लिए भी सब का गुस्सा देखने को मिल रहा है आलिया के खिलाफ चली मुहीम क असर अब सरक्टू के ट्रेलर पर भी पड़ता नजर आ रहा है और बूधवार को रिलीज हुए ट्रेलर को पांच घंटों में 12 लाग से जादा डिसलाइक्स मिले सरक्टू के ट्रेलर को फॉक्स टार इंडिया ने लगभग 11 बजे अपने यूट्यूब एकाउंट से शेय किया है सरक्टू को जब से OTT प्लैटफॉर्म पर रिलीज करने का ऐलान हुआ है तब से फिल्म के विरोध में सोशल मीडिया पर कैमपेंज शुरू किया गया क्यूंकि लोगों का माना था कि इस फिल्म से नेपोटिजम को बढ़ावा मिल रहा है और अब तक सरक्टू के ट तरह की प्रतिकिरियां आएंगी विल महेश भट निर्देशित फिल्म सरक्टू में आल्या के अलावा आदित्य रॉय कपूर और संजेदत लीड अक्टर्स हैं और 28 अगस्त को डिजनी प्लस होट स्टार पर फिल्म को रिलीज की जाएगी